हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम आपके सामने फिर से जो है एक वीडियो लेके आपके सामने आए हैं, जिसमें कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो आपके on campus off campus placement या फिर आपका गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशंस को लेकर के। लेकिन टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप मैकेनिकल से या फिर उसके अलाइड ब्रांचेस से हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको जो है more than forty plus mechanical core companies की आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे वीडियोस मिल जाएंगी, जिसमें कि हमने उनके सिलेक्शन क्राइटेरियाज के बारे में डिस्कस किया, हमने टेक्निकल interview के बारे में डिस्कस किया है, जिसमें कि प्रीवियस ईयर में जो उनके टेक्निकल interview में जो क्वेश्चंस पूछे गए उनको आपके सामने रखा है। साथ साथ जो उनका एचआर placement में जो प्रीवियस टाइम में जो क्वेश्चंस पूछे गए उनको हमने उसमें डिटेल में डिस्कस किया है। इसके साथ साथ हमारे यूट्यूब चैनल पे जो है जो बच्चे डिप्लोमा या फिर बीटेक या फिर एएमआई कोरस्पॉन्डेंस डिग्री कर रहे हैं या फिर पास आउट हो चुके हैं, तो उनके लिए भी हमारे यूट्यूब चैनल पे जो है आपको जो मेन सब्जेक्ट्स हैं आपके गवर्नमेंट एग्जाम के प्रिपरेशंस को लेकर के टेक्निकल सब्जेक्ट जो है आपका, जिसमें आपका थर्मल engineering है, आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है, आपका डिज़ाइन ऑफ मशीन है, आपका मैन्युफैक्चरिंग साइंस है या फिर मैन्युफैक्चरिंग engineering आप कह सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग साइंस आप कह सकते हैं, मटेरियल साइंस है आपका, और उसके साथ साथ जो है आपका थ्योरी ऑफ मशीन है, टॉम मिल जाएगी आपको, अप्लाइड मैकेनिक्स के आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। और इसके साथ जो है आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे जो है और भी जो मैकेनिकल के सब्जेक्ट्स हैं उनकी वीडियो लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, जिससे कि आप अपना थ्योरेटिकल कंसेप्ट जो है अच्छे से क्लियर कर सकें। क्योंकि जो मैकेनिकल का जो आपका एग्ज़ाम होता है उसमें जो है ये सभी सब्जेक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि टेक्निकल एग्ज़ाम में इन सभी सब्जेक्ट से जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके साथ साथ आपको फ्लूइड मैकेनिक्स भी मिल जाएगा, ठीक है ना। फ्लूइड मैकेनिक्स आपको ये सब हाइड्रोलिक्स भी कहते हैं, तो उसके भी आपको काफ़ी सारे वीडियोज़ लेक्चर्स हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको जो है मिल जाएंगे। ओके, तो ये सभी सब्जेक्ट आपके campus placement, off campus placement, government exam, technical paper को लेकर के बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं। तो इन सभी सब्जेक्ट्स के वीडियो लेक्चर्स हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएंगे। इसके साथ साथ हमारे द्वारा कुछ ई बुक्स लिखी गई हैं जो कि आपके campus placement को ध्यान में लिखी गई हैं, ठीक है ना, और आपका off campus placement को ध्यान में लिखी गई हैं, और इसके साथ साथ आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशंस को और ध्यान में लिख के जो हमारे द्वारा ई बुक लिखी गई हैं, और आपका टेक्निकल जो interview है उसकी प्रिपरेशंस को लेकर के भी हमारे द्वारा ई बुक लिखी गई हैं। जो ई बुक्स हैं वो आपको अमेज़ॉन पे मिल जाएंगे, उनके जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप वहां से जाकर के अमेज़ॉन से उनको परचेज़ कर सकते हैं और इन ई बुक्स की हेल्प से जो अपनी ऑन कैंपस, ऑफ कैंपस या गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशंस को आप बेटर कर सकते हैं। ओके, तो चलिए आज का जो टॉपिक है उसमें हम आपके सामने जो है L & T जो कंपनी है उसके प्रीवियस टाइम में जो aptitude test में से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आज की इस वीडियो में जो है हम उन क्वेश्चंस को आपके सामने रखने जा रहे हैं। हमने वीडियो थी उसमें हमने आपके सामने L & T के टेक्निकल क्वेश्चंस को आपके सामने रखा था और आज की इस वीडियो में हम उस L & T company के जो प्रीवियस टाइम में जो aptitude test के जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो आपका एंटोनिम पूछा गया था, आपका एंटोनिम में जो पीरियोडिक है इसका जो है आपका एंटोनिम तो अपोजिट इसका जो वर्ड है वो इनमें से कौन सा है, तो वो इसमें चूज़ करना है। तो ये क्वेश्चन प्रीवियस टाइम में पूछा है जिसमें आपका साइक्लिकल, रिथमिक, रिकरेंट और आपका परमानेंट। तो रिसाइक्लिक तो आपका चक्रीय हो गया, पीरियोडिक का मतलब हो गया आपका इसमें आवधिक, ठीक है ना। तो आवधिक हिंदी मीनिंग हुआ। तो साइक्लिक का चक्रीय हो गया, रिथमिक में आपका जो है ताल से रिलेटेड है, म्यूजिक से रिलेटेड है, तो ये भी इसका नहीं होगा, ठीक है ना। और रिकरेंट का मतलब है आपका रिकरेंट, जैसे आपका रिसाइकल, रिप्रोसेस, तो उसी से आपका बना रिकरेंट आवर्ती, है ना, रिकरेंट। तो ये मैच कर कर रहा है इसके साथ में, और परमानेंट भी इससे मैच नहीं करेगा क्योंकि परमानेंट स्थायी होता है आपका परमानेंट का मीनिंग। तो इसका हमें अपोजिट देखना है पीरियोडिक का, तो वो बनेगा आपका पीरियोडिक का मतलब का आवधिक हुआ और आपका रिकरेंट होगा आवर्ती। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका सी होगा, ठीक है ना। तो एंटोनिम में आपका जो पीरियोडिक का जो अपोजिट वर्ड है वो आपका रिकरेंट है, ठीक है। तो right answer is C. Okay, आपको जो है मीनिंग भी पता होना चाहिए, तभी आप जो उसका अपोजिट वर्ड उसमें सर्च कर पाएंगे, जो भी ऑप्शंस आपके दिए उसमें से। ओके, तो पीरियोडिक का जो अपोजिट वर्ड वो आपका होगा रिकरेंट। ओके, इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, if S T R A Y is a coded as a T U S B Z then how will we M O U R N be coded. तो पहले हम देखें इसमें कोडेड कैसे, एस के बाद क्या आता है, देखो एस के बाद आता है आपका टी, ठीक है, और टी के बाद आता है आपका यहाँ पर यू, और आर के बाद, आर के बाद आता है आपका एस, और ए के बाद आपका बी, और वाई के बाद आता है आपका जेड। तो मतलब एक प्लस वन लेके हम चलेंगे, तो एम के बाद क्या आएगा आपका एन, ओ के बाद एन ओ पी, और यू के बाद U P Q R R आएगा, है ना, M N O P Q R S T U V, V V आएगा, है ना। और आर के बाद क्या आएगा, S, N के बाद क्या आएगा ओ, तो ये N P V S O, N P V S O, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका बी। ओके, तो आपका देखना पड़ेगा कि सीक्वेंस ऑफ सीरीज कैसे बनी, तो इसमें प्लस वन की करके बन रही थी, हर उसमें एक प्लस वन ऐड हो रहा था, कहीं पर प्लस टू करके भी होता है, प्लस थ्री करके भी होता है, माइनस वन माइनस टू करके भी होता है। तो आपको जो है देखना पड़ेगा जो कोड की जो सीरीज बन रही है वो किस तरीके से बन रही है। जैसे यहाँ पर आपको मैंने एग्जाम्पल के तौर पर बताया है, तो ये क्वेश्चन जो है प्रीवियस टाइम में पूछा गया, तो इसका राइट आंसर जो आपका बी होगा। ओके, चलिए next question, question number third. यहाँ पर as hungry is related to food, hungry जो किससे रिलेटेड है आपका फूड से, तो थर्स्टी प्यासा जो है रिलेटेड होगा किससे, ड्रिंक से, टी से, कॉफ़ी से, वाटर से। तो जो थर्स्टी है वो रिलेटेड होगा आपका वाटर से, तो राइट आंसर जो उसका वो होगा आपका D. Okay, next question, question number four, as fly is related to parrot, मतलब जो पैरट के रिलेटेड इसने लिया है, तो पैरट जो उड़ता है तो fly in the same way, उसी वे में creep is related to, creep माने होता है रेंगना, है ना, तो रेंगना, तो ये किससे रिलेटेड होगा आपका, तो यहाँ पर स्नेक से, रैबिट से, फिश से, क्रोकोडाइल से। तो रैबिट तो दौड़ता है, फिश आपका जो है तैरती है, और क्रोकोडाइल आपका चलता भी है और तैरता भी है, तो इससे रिलेटेड होगा आपका स्नेक से, तो राइट आंसर is a. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, तो इसमें आपका six women can do seventy five unit of work in eight days. तो सिक्स वुमेन है जो कि आठ दिनों में जो है पचहत्तर यूनिट जो है, है वो आपका काम करती हैं, और डेली जो वो काम करती हैं फाइव आवर पर डे, ठीक है ना, तो पाँच घंटे डेली वो काम करती हैं और आठ घंटे काम करने में पचहत्तर यूनिट जो है वर्क को कंप्लीट करती हैं। In how many days four women do thirty unit of work by working eight hour per day. अब उतने ही काम को जो है चार वुमेन जो है वो यहाँ पर दिया फोर्टी वुमेन जो है थर्टी यूनिट वर्क को जो है आपका आठ घंटे पर डे के हिसाब से कंप्लीट करती हैं, तो वो कितने दिन में जो है इतना काम करेंगी, ठीक है ना। तो in how many days four women do thirty units काम को कम जो है, जो फोर वुमेन है वो आठ our per day काम करने पर कितने दिन में कंप्लीट करेंगी। I think question आपको समझ में आ गया होगा कि भाई सिक्स वुमेन जो हैं एट डेज़ में जो है आपका पिछहत्तर यूनिट काम करती हैं five day per day five hour per day काम करके। तो चार वुमेन जो है थर्टी यूनिट्स वर्क को जो है अगर आठ घंटे पर डे के हिसाब से काम करें तो कितने दिन में कंप्लीट कर लेंगी? तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले आप क्या करो इसमें, अगर हम सिक्स वुमेन के हिसाब से देखें तो सिक्स वुमेन के हिसाब से eight into five by eight hour eight day और आपका फाइव आवर पर डे तो टोटल कितने काम हुआ? आपका यहाँ पर फोर्टी तो फोर्टी आवर्स में कितने घंटे काम किया, कितनी यूनिट बनी? पिछहत्तर यूनिट सेवेंटी फाइव यूनिट ठीक है? सेवेंटी फाइव यूनिट बनी। और अगर वही हम ले लें आपका फोर वुमेन के हिसाब से तो इसमें क्या होगा आपका सेवेंटी फाइव यूनिट इंटू तो चार वुमेन के हिसाब से कितने आ, काम होगा? तो इसमें फोर बाय सिक्स कर लेंगे दो दूनी चार दो तीन छः तो seventy five into two by three तो तीन से तीन दूनी छः और तीन पंचे पंद्रह तो यहाँ से आ जाएगा आपका ये निकल के फिफ्टी यूनिट्स आ जाएगा यहाँ से ठीक है ना? कितना आ जाएगा? फिफ्टी यूनिट्स तो चार वुमेन जो है आपका अगर उतने काम को करती हैं उस दिन में तो कितने उनका फिफ्टी यूनिट्स बनता है, लेकिन हमें निकालना है थर्टी यूनिट्स के हिसाब से, ठीक है ना? हमको निकालना है थर्टी यूनिट्स के हिसाब से। अगर चार वुमेन जो हैं चालीस घंटे जो टोटल निकला था आठ आठ दिनों में, अगर उतने घंटे काम करती हैं तो वो पचास यूनिट का ही काम करेंगी, ठीक है? यहाँ से ये निकल के आ गया, ठीक है? तो हमने निकाल लिया सिक्स वुमेन जो कर रही थी वो उनका था आपका सेवेंटी फाइव यूनिट आठ घंटे और आठ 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 दिनों में पाँच घंटे के हिसाब से, ठीक है ना? और फोर वुमेन जो कर रही थी वो कितने एट डेज़ पाँच घंटे पर आवर के हिसाब से वो फिफ्टी यूनिट्स में कर रही थी, फिफ्टी यूनिट्स कंप्लीट कर रही थी, ठीक है ना? पाँच दिन में आठ घंटे काम करके। लेकिन हमें थर्टी यूनिट्स का निकालना है। अब थर्टी यूनिट्स का निकालना है तो उसमें क्या करेंगे, फोर वुमेन का जो है हम थर्टी यूनिट्स का डेज़ के कितना आवर कितने, चालीस घंटे, चालीस घंटे इंटू में हम कर देते हैं आपका, हमें तीस का निकालना है, लेकिन आठ दिन में डेली पाँच घंटे काम करके जो कितना पचास यूनिट वो बना रही थी। तो यहाँ से आपका जो है निकालेंगे हम कितने घंटे हो जाएंगे, तो यहाँ से हम निकालेंगे इसको तो ये आ जाएगा आपके यहाँ से निकल के आएगा। आ, देखो यहाँ पर काट दो आप इसको, तो यहाँ पर चार तिया बारह, तो ये हो जाएगा आपका बारह सौ और आपका पचास से इसको करेंगे तो ये आ जाएगा यहाँ पर आपका ट्वेंटी फोर आवर्स। कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आवर्स आ गया, ठीक है। अब ट्वेंटी फोर आवर्स आ गया, ठीक है, चौबीस घंटे। अब उसने यहाँ दिया आपको दिया हुआ था एट आवर्स दे रखा ना, आठ घंटे अगर वो काम करें तो तीस यूनिट को कितने दिनों में बना लेंगी, तो एक दिन का आपको निकालना है, तो one hour a one day का निकालना है आपको, तो आपका twenty four divided by eight, तो यहाँ आ जाएगा आपका थ्री डेज।
ठीक है ना, आठ या चौबीस तो थ्री डेज आएगा, तो राइट आंसर इसका आ जाएगा आपका बी। ओके क्लियर। चलिए ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो इसने दिया, मुकेश का जो वेट है वो 56.7 आपका जो इसमें केजी में दिया हुआ है। If he reduce his weight in the ratio of seven ratio six, ठीक है ना, तो न्यू वेट जो मुकेश का कितना होगा, तो आप देखो इसमें जो हमको रेशो दिया उसको मान लेते हैं आपका यहाँ पर सेवन एक्स और आपका जो है सिक्स एक्स, ठीक है ना। तो अगर हम आ, उसका जो वेट देखें, हम बढ़ते और रिड्यूस वेट के हिसाब से हम जाएंगे, तो अगर आपका जो उसका गेन वेट के हिसाब से देखें तो सेवन, ठीक है ना, इंटू में आपका एक्स is equal to आपका फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन, तो यहाँ एक्स is equal to आपका फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन आप करेंगे, डिवाइडेड बाय सेवन कर देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा एट पॉइंट वन, ठीक है। ये आया आपका जो उसका जो अब जो करंट वेट है उसमें जो इम्प्रूवमेंट हुआ है वो एट पॉइंट वन के हिसाब से है आपका। तो रिड्यूस वेट हमें निकालना है। अब हम क्या करेंगे, सिक्स एक्स, ठीक है, और x की वैल्यू पर एट पॉइंट वन है, तो six into eight point one कर देंगे, तो यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा फोर्टी एट पॉइंट सिक्स। तो राइट आंसर is B, forty eight point six. तो रिड्यूस वेट जो कितना हुआ उसका फोर्टी एट पॉइंट सिक्स। तो मुकेश का जो एक्चुअल वेट है वो फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन के जी था। अगर वो रिड्यूस करता अपने वेट को तो वो सेवन रेशो सिक्स के उसमें जो है वो रिड्यूस होगा, और उस हिसाब से उसका नया वेट क्या बनेगा, तो उसका जो नया वेट बनेगा वो बनेगा फोर्टी एट पॉइंट सिक्स। अब चलते हैं आपका next question, question number seven. तो क्वेश्चन नंबर सेवन जो क्या कह रहा है, a shopkeeper expect a gain of twenty two point five percent on his cost price. जो भी इसकी कॉस्ट प्राइस थी प्रोडक्ट की, उसने उससे जब बाईस पॉइंट पाँच परसेंट एक्स्ट्रा कमाया। If in a week his sale was is three ninety two rupees, तो उसकी अगर उस वीक में जो सेल है थ्री नाइन्टी टू रुपीज़ की हुई है, what was his profit, तो उसका प्रॉफिट कितना बना। देखो सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पर कॉस्ट प्राइस निकालनी है, तो कॉस्ट प्राइस में सीपी में आप देख लो कि मान लो जो एक्चुअल प्राइस था वो आपका हंड्रेड मान लिया हमने, और बटे में जो उसने गेन किया है और टोटल वो ले लो आप, तो यहाँ जाएगा आपका वन ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, भाई सौ तो था ही, प्लस उसमें बाईस सौ ऐड हो जाएगा जो कि उसने गेन किया है, तो हंड्रेड में ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और जोड़ देंगे वन ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव हो जाएगा, और इन टू में टोटल उसने जो सेल किया कितने उसका किया है थ्री नाइन्टी टू रुपीज़ का, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से दशमलव हटा लो तो हो जाएगा आपका थाउजेंड नीचे one two two five into में आपका थ्री नाइन्टी टू। अब इसको आप काट लो यहाँ पर, तो फाइव से कर लो इसको, तो यहाँ पर मैं अगर कर दूँ इसको तो ये हो जाएगा आपका टू हंड्रेड और यहाँ ये हो जाएगा आपका टू फोर्टी फाइव, यहाँ से काटूंगा तो ये आ जाएगा फोर्टी, इसे करूँगा ये आ जाएगा फोर्टी नाइन। तो थ्री नाइन्टी टू की फोर्टी से अगर मल्टीप्लाई करूँगा और फोर्टी फाइव से डिवाइड कर दूँगा इसको तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पर three nine two forty divide, तो इसमें आ जाएगा निकल के आपका तीन सौ बीस, थ्री ट्वेंटी, ठीक है, थ्री ट्वेंटी आएगा। तो उसमें क्या करूँगा, थ्री नाइन्टी टू में से आपका थ्री ट्वेंटी को माइनस कर दूंगा तो यहाँ से आ जाएगा आपका सेवेंटी टू। तो उसको जो प्रॉफिट हुआ वो सेवेंटी टू रुपीज़ का हुआ। तो राइट आंसर जो आएगा वो आएगा इसका सी। ओके, चलिए इसके बाद आता है आपका क्वेश्चन नंबर एट, और क्वेश्चन नंबर एट में जो पूछा गया है वो आपके सामने यहाँ पर गौतम वाज फेसिंग नॉर्थ, तो हम पहले से बना लेते हैं। यहाँ पर आपका ले लेते हैं, आपका ये हो जाएगा आपका नॉर्थ, यहाँ हो जाएगा साउथ, ये हो जाएगा ईस्ट और ये हो जाएगा आपका वेस्ट। तो आपका गौतम फेस नॉर्थ की तरफ मुँह करके खड़ा हुआ है, ठीक है। तो 40 मीटर ही वॉक फोर्टी, फोर्टी मीटर, तो 40 मीटर चला, चलो चल गया 40 मीटर, ठीक है। उसके बाद वो लेफ्ट टर्न किया, लेफ्ट टर्न करने के बाद वो चला आपका 20 मीटर, ठीक है, 20 मीटर चल गया। फिर उसने लेफ्ट टर्न लिया, फिर चला 40 मीटर, तो फिर चला 40 मीटर, तो 40 मीटर फिर आ गया। उसके बाद how far is he from the origin, तो ओरिजिनल पॉइंट से वो कितनी दूरी पर है, तो ये डिस्टेंस कितना है 20, तो 20 की दूरी पर है, तो right answer is A. Okay, चलिए sir question number nine, question number nine आपके सामने है। मोहित सैड टू नीलम, मोहित ने नीलम से कहा your only brother son is my wife brother. तो मोहित ने नीलम से कहा कि आपका जो ब्रदर का जो बेटा है वो मेरी वाइफ का जो है मतलब भाई है। तो how is Neelam related to the wife of Mohit, तो जो नीलम का जो रिलेशन है मोहित की वाइफ के साथ क्या बनेगा, आंट का, मदर इन लॉ का, सिस्टर का, कैन not be determined. तो भाई देखो नीलम आज का जो बनेगा आपका वो बनेगा आपका, देखो मोहित ने नीलम से क्या कहा कि आपका जो ब्रदर है, ठीक है ना, उस उसका जो आपके ब्रदर का जो बेटा है वो मेरी वाइफ का भाई है, ठीक है। तो, तो नीलम का जो उसकी वाइफ के साथ क्या रिलेशन होगा, तो नीलम का जो उसकी वाइफ के साथ जो रिलेशन होगा वो होगा आंट का।
क्या आंट का रिलेशन होगा, ठीक है ना, क्योंकि जब मोहित की जो वाइफ है उसका तो ब्रदर हुआ, और जो नीलम का जो जो ब्रदर है उसका वो क्या हुआ, वो उसका सन हुआ, ठीक है ना। तो उसका भाई और उनका सन हुआ, तो that means वो नीलम का जो रिलेशन होगा उसकी वाइफ के साथ वो आंट का रिलेशन होगा, ठीक है। ये आपका रिलेशन से था क्वेश्चन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन आपका वो आपका सिनोनिम मतलब आ, सेम उसी के जैसा जो मीनिंग वाला वर्ड है वो निकालना है। तो सिनोनिम में आपका यूनिलेटरल, यूनिलेटरल का मतलब होता है एक तरफ, है ना, एक तरफा। तो स्लोपिंग तो ढलान हो गया, वन साइड, एक साइड हो पैराबोला जो आपका हाफ सेमी सर्कल टाइप, और आपका इन्यूमरेबल, इसका मीनिंग भी अलग है। तो इसका जो राइट आंसर होगा यूनिलेटरल का वो बनेगा one side, right answer is B. तो इसका राइट आंसर जो आपका वो बी बनेगा। इसके साथ साथ हम बताना चाहेंगे हमारी जो और भी ई बुक्स हैं जो कि आप जो है अमेज़ॉन से ले सकते हैं अपनी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी के लिए, campus placement के लिए, off campus placement के लिए और आपका interview की प्रिपरेशन के लिए। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारी जो ई बुक है आपका mechanical companies technical interview question explanation, इस ई बुक में जो है मैकेनिकल की का जो कंपनीज हैं उनके प्रीवियस टाइम में जो ऑन कैंपस ऑफ कैंपस जो interviews हुए हैं उनकी क्वेश्चन साथ में उनके आंसर्स आपको मिल जाएंगे। तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं और अपना ऑन कैंपस ऑफ कैंपस की प्रिपरेशन को आप बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप एच पी सी एल के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बॉयलर टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए, तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं। इसमें प्रीवियस ईयर्स के जो है जो एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हैं वो इस ई बुक में दिए हुए हैं। इसके साथ साथ अगर आप जो है कोलकाता म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का सब असिस्टेंट इंजीनियर मैकेनिकल के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं, क्योंकि इस ई बुक में जो हमने प्रीवियस टाइम में जो एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो इस ई बुक में दिए गए हैं, तो आप उन क्वेश्चंस को प्रिपेयर करके अपनी अपनी प्रिपरेशन को बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो है असिस्टेंट मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर की जो है ये ई बुक भी आपको अमेजोन पे मिल जाएगी। इस ई बुक में जो कम्प्लीटली ऑल इंडिया लेवल पे जो assistant motor vehicle inspector exam का सिलेबस है वो आपको मिल जाएगा। साथ में जो है आपको प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस आए हैं assistant motor vehicle inspector exam के पेपर में, तो वो आपको इसमें मिल जाएंगे। हाइड्रोलिक हाइड्रोलिक मशीन वॉल्यूम वन के बारे में आपको बता चुका हूँ, तो इस ई बुक को भी आप ले सकते हैं। इसके साथ साथ जो है थ्योरी ऑफ मशीन का जो सब्जेक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहे ऑन कैंपस में आप बैठें, ऑफ कैंपस में आप interview दें, या फिर किसी गवर्नमेंट एग्जाम को आप दें, तो थ्योरी ऑफ मशीन का सब्जेक्ट जिससे जो है क्वेश्चन उसमें ज़रूर आते हैं। तो हमने इसी बुक को लिखा है और इसी बुक में जो टोटल फाइव हंड्रेड एम क्वेश्चन हैं जिनको आप कर सकते हैं और प्रिपरेशन को आप बेटर कर सकते हैं।
इसके साथ साथ जो आपको हमारी जो नेक्स्ट ई बुक है आपका मशीन डिज़ाइन की ई बुक मिल जाएगी, जो कि हर एक एग्ज़ाम में मशीन डिज़ाइन से जो क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका interview हो या फिर आपका डिज़ाइन फील्ड में हो या फिर आपका जो है गवर्नमेंट एग्ज़ाम का कोई एग्ज़ाम हो, तो आपका जो है उसमें ज़रूर मशीन डिज़ाइन सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसी बुक में total six hundred M C question जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, चैप्टर वाइज दिए गए हैं, तो आप उन क्वेश्चन को करके अपनी प्रिपरेशन को बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो आपको डी आर डी ओ की जो है ये टेक्निकल interview प्रिपरेशन के लिए आपको ये बुक मिल जाएगी। तो जो बच्चे बीटेक के बाद जो है डी आर डी ओ का साइंटिस्ट बी का एग्ज़ाम देते हैं, तो जो बच्चे रिटर्न क्वालिफाई करते हैं तो उनका उसमें interview होता है। तो प्रीवियस टाइम में जिसमें interview में क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हमने इसी बुक में दिए हुए हैं। तो जो बच्चे ऑन कैंपस ऑफ कैंपस या फिर बीटेक के बाद साइंटिस्ट बी का जिन्होंने डी आर डी ओ में दिया है उनको interview की प्रिपरेशन करनी है, तो कोई भी जो इसी बुक को ले सकता है और अपने interview की प्रिपरेशन बेटर कर सकता है, क्योंकि interview में कहीं से कोई भी टेक्निकल क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो जितना मटेरियल मिल जाए वो कम है। ओके, इसके साथ साथ हम बताना चाहेंगे अगर आप जो है मेंटेनेंस टेक्नीशियन के एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं H P C L company के लिए, तो आप इसी बुक को ले सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को आप बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने ऑटोकैड किया है, अगर उसमें आप एज ए बिगिनर हैं या फिर एज ए इंटरमीडिएट या फिर आपको लगता है कि आप काफ़ी एक्सपर्ट हैं, आपको अच्छी तैयारी हो गई है, लेकिन आप मैकेनिकल के कंपोनेंट्स के मशीन के पार्ट्स के और अच्छे से ड्राइंग आप बनाना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो हमारी AutoCAD two D three D practice e book को आप ले सकते हैं, क्योंकि इस ई बुक में जो है आपको मैकेनिकल की जो मशीनरी है उनके कंपोनेंट, साथ में जो है आपको जो है ऑटोमोबाइल मशीन ऑटोमोबाइल के जो पार्ट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे, जिनके आप two D three D drawing बना के और अच्छे से अपनी प्रैक्टिस को आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारी जो अगली बुक है how to prepare for getting your dream job, तो जो बच्चे डिप्लोमा बीटेक के हमारे फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में, किसी भी स्ट्रीम से आप मैकेनिकल लेवल के हों या किसी भी अदर स्ट्रीम से हो, तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को आप बेटर कर सकते हैं। आप campus placement को कैसे पा सकते हैं, off campus placement में अगर आप तो वहाँ कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं, अगर गवर्नमेंट जॉब की आपको तैयारी करनी है तो उसके लिए आप कैसे कर सकते हैं, तो इस ई बुक में अच्छे से दिया हुआ है। तो ये बुक जो हमारी इंग्लिश एडिशन में भी अवेलेबल है और ये बुक हमारी हिंदी एडिशन में भी अवेलेबल है। आप दोनों में से हिंदी इंग्लिश में आप लेना चाहें तो आप अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन को आप बेटर कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो आज की इस वीडियो मैंने आपके सामने L & T में प्रीवियस टाइम में जो aptitude test में जो आपका नॉन टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे गए थे उन क्वेश्चंस को मैंने आपके सामने रखा। I hope so इस वीडियो से आपको ये इन्फॉर्मेशन मिली होगी कि जो नॉन टेक्निकल जो टेस्ट होता है उसमें आपका किस किस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं पूछे जाते हैं। तो L & T में प्रीवियस टाइम में क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं और aptitude test को लेकर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें कि मैंने कंप्लीट सिलेबस बताया कि aptitude test में आपको ऑन कैंपस, ऑफ कैंपस और गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशंस को लेकर के आपको कौन-कौन से टॉपिक्स को अच्छे से कवर करना चाहिए। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा उसका, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पर जाएंगे तो वहाँ भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा और इस वीडियो के लास्ट में भी आपको वो लिंक मिलेगा। तो आप जाकर के उस वीडियो को वॉच कर लें और जो aptitude test का जो कंप्लीट सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आप अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें। ओके स्टूडेंट्स, तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। Okay, thank you.